नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे नए वीडियो में आज का ये वीडियो मैं ले क्या हूं सेलेक्सन ऑफ कैलिबर पे जिन भाईयों का निया लाइसेंस होने वाला है या हो चुका है और वह बहुत कन्फ्यूज हैं कि वह कौन से कैलिबर का वेपन ले मैं ये वीड तो बहुत जादा जो कन्फ्यूज है जिनका निया लाइसेंस हुआ है या होने वाला है वो लोग कन्फ्यूज है तो बेसिकली ये वीडियो उन भाईयों को टार्गेट मतलब मैं टार्गेट कर रहा हूं तो सबसे पहले तो मैं बात करूंगा हैंड गन पर चुकि हम इंड में मोस्टली आप भी देखे होंगे और मैंने भी देखा है कि 0.32 जनरल लोग के पास 0.32 है बहुत कमी लोग ऐसे हैं जिनके पास 0.357 है 0.380 ACP है 0.45 कैलिबर है चुकि पहले क्या था पहले 1986 जब इंपोर्ट चलू था इंडिया में तो इंपोर्ट से पहले सभी कैलिबर क इंपोर्ट के विपन और उसके कार्टरिज बहुत इसली इंपोर्ट हो जाते थे एक आम सिविलियन भी इंपोर्ट कर लेता था लेकिन 1986 के बाद इंपोर्ट इंडियन गॉर्णमें बंद कर दिया जिसके करण हमारे पास मतलब हम इंडियन के पास सिर्फ इंडियन मेड ही विपन का एक मातर ओप्शन बच गया था और उसमें कहा है कि इंडिया में सिर्फ आयूएफ ही विपन बनाती थी और कोई प्रावेट कंपनी नहीं बनाती थी तो आयूएफ से 0.22 और 0.32 ही बनाती थी तो हम सभी लोग जो भी 86 या 90 के बाद का लाइसेंस जिनके पास है उ अब ही चुकी काफी दिन बाद प्रावेट इंडियन प्रावेट कंपनी 0.45 कैलिबर 0.30 कैलिबर बनाना चालो की तो अभी यह दो कैलिबर जो है वो काफी बहुत है बना हुआ है लोगों के जीच तो मैं इसी पर आया हूँ इसी पर आपसे बात करने आया हूँ तो मैं का एक्चन परफस कहते हैं अब को सही में अफ्रेट हैं डब इसी जाया वो को सिफ्टी हो ऑफिस सिफ्टी हो या पनी असी सेफ्टी हो उसके लिए विपन ले रहे हैं यह सिर्फे होकारट करने के लिए पने दोस्तों यारूम और हमसा बहुत लोग के मुझत है यह सुनत सबसे पहले तो आप इस सिंड्रोम से बाहर निकलें क्योंकि वह अमेरिका है और हम लोग इंडिया में अमेरिका में वीपन आप जय से इंडिया में गाड़ी करीबते हैं जैसे अमेरिका में वीपन करीब सकते हैं कोई गननला नहीं है मतलब कोई ल Allison Harley सबसे पाहले कि अगर सबसे पहले जो है अपनी सेफटी है तो सर मेरे पास भी 0.32 वेपन है और मैं मुझे लगता है कि मैं 32 उतको रिप्लेस करके या उसको सेल आउट करके 0.22 क्योंकि 32 और 0.22 में मतलब दोनों में तो कोई रिक्वाइल ही नहीं और 0.32 में उससे थोड़ा सा हलका रिक्वाइल है लेकिन आप बात करें 0.45 और 0.30 के बाड़े में तो सर यह 0.45 तो कम्प्लीट हंटिंग कैलिबर है क्योंकि 45 मतलब अपनी सेफटी के लिए वेपन को यूज करते है है तो आपका जो एम होना चाहिए आपका जो टार्गेट होगा उस टार्गेट पे आपको सक्सेशिव सॉट लगाना पड़ेगा मतलब आपका शॉट सक्सेश होना चाहिए कि हो सकता है कि आप पहला सॉट लगा दे आपका पहला सॉट पर आसपास लगा और वेपन का रिक इतना जादा है कि सर आप उससे अपनी सेफटी को करी नहीं सकते आप एक बहुत रिसेंट नया एक्जामपल है सिद्धु मुसे वाला के पास पाइंट फॉर फाइफ का लिवर का पिस्टल तो उस हमले के अगेंस्ट में उन्होंने भी अपने पिस्टल से फायर किया लेकिन पहला उनका चला और दूसरा शॉर्ट फिर वो सारा दूसर स्वाला के पास पॉइंट फॉर फाइफ की आपको नहीं होता हैं तो मैं वही बात कर रहा हूं कि आप अपने आप सेफटी के लिए अपनी सेफटी के लिए रहे हैं तो भोकाल ताइट करने के लिए अपनी सेफटी कुछ यहीं लेजी CAR लेजिए मैं अगर आप को सही में अपनी सेफटी चाहिए तो नों पॉंयंट होत की दूनिया में जिकनी पॉन्नटुटु का जो कार्ट्रिज है उसको पाड कर जाता है तो पॉन्न तूटुटु का गुली कार्ट्रिज हो बहुत ए नहीं है बब बहुत तो आप यह देखें कि अगर अपका सही में मतलब यह मैं ऐसा बहना चाहरा हूं आप लोग को या मैं यह बताना चाहरा हूं कि अगर आपको का सही में मकसद अपना सर्फ डिशेंस है तो यू मस्ट गो फॉर पॉइंट टू और पॉइंट टू कैलिबर अब बात करें तो आपको 405 में मिलेगा अब दस गोली छोड़ेंगा आपका 5000 करश होगा तो यह सारी बते हैं अब बात करें राइफल पे तो राइफल सर्फ अब सहर के लिए नहीं राइफल क्लोज वाटर डिफेंस के लिए नहीं राइफल का यूज जो है वह वैसी जगह क जैसे माननी से कि आपको गाउं में 100-200 मिटर के आपको फाइट करना है तब राइफल का एक्शन यूज है तो यह आज का हमारा चॉपिक था आसा करता हूं कि आपको क्लियर हो चुका होगा कि वेपन सेलेक्शन के लिए कौन सा कैलिबर बेस्ट हो धन्यवार प्लीज लाइ इननने सेलेक्शन क करना है तो